Hello dear student, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज हम चैप्टर नंबर नाइन लेकर के आए हैं business organisation में, जिसका नाम है सहकारी और संगठन। दो शब्द से मिलकर के बना है सहकारी प्लस संगठन से। क्या होता है सहकारी? सहकारी का मतलब सरकारी से बिल्कुल नहीं होता, यानी गवर्नमेंट से बिल्कुल नहीं होता। यहां पर सहकारी का मतलब होता है एक दूसरे के मेलजोल के साथ काम करने वाले वो संगठन, वो लोग, वो तमाम वॉलंटियर्स जो समाज हित में काम करते हैं, सेवाएं प्रदान करते हैं और वहां से कुछ ना कुछ मुनाफा कमाते हैं। तो आइए समझाते हैं इस चैप्टर के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है और यहां से लॉन्ग क्वेश्चन भाई मेरे अनुसार तो नहीं आएगा कि यहां पर मोस्टली क्या पूछा जाता है, sahkari sangthan किसे कहते हैं, इसकी प्रकृति एवं विशेषताएं बताइए, ये पूछ लिया जाता है और कभी-कभी लाभ पूछ लिए जाते हैं। ओके, तो ये जो चैप्टर है ये एग्जाम की दृष्टि से आता जरूर है इसमें से कुछ ना कुछ, लेकिन शॉर्ट में आता है, लॉन्ग क्वेश्चन में इससे बहुत कम पूछा जाता है, कभी पूछ लिया तो पूछ लिया। तो स्पष्ट है कि चैप्टर नंबर नाइन में sahkari sangthan का मतलब क्या होता है। देखो मैं सिंपली समझाऊं, इस समय क्या हुआ है कि प्रतिस्पर्धा का योग है। प्रतिस्पर्धा का मतलब होता है बहस का योग, बहस का मतलब होता है कंपटीशन का योग, कंपटीशन का मतलब होता है कि जो काम हम कर रहे हैं वही काम दूसरा करेगा। हम अगर सुविधाएं ग्राहकों को देंगे दूसरा वाला और बढ़ा करके देगा, हम और दाम कम कर देंगे दूसरा वाला और कम कर देगा। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, सभी का नुकसान होता रहता है। क्यों? जैसे आपने देखा होगा, अगर इंडिया के अंदर आपने देखा कि वोडाफोन और आइडिया किसी दिन दोनों में कंपटीशन था, आज दोनों एक हो गए। क्यों हो गए ये? इसलिए हो गए, आज मिलकर के साथ साथ काम कर रहे हैं, क्योंकि एक दूसरे का कंपटीशन इन्हीं को खत्म कर रहा था और कुछ ऐसी कंपनियां आ रही थी जो इन कंपनियों के लिए डुबो रही थी। तो इसमें क्या हुआ कि दोनों कंपनियों ने सलाह की कि भाई अब मार्केट में हम दोनों गायब हो जाएंगे, उससे अच्छा है कि मिलकर के काम करें। तो यहां पर sahkari sangthan भी वही होते हैं जो, पहली बात तो बता दें, सहकारी का मतलब सीधा सीधा कहीं ना कहीं मानव हित में, समाज हित में काम करने वाले संगठन होते हैं और ये वो संगठन होते हैं जो कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से समाज की सेवा करने वाले हैं। ओके, तो इन संगठनों को हम आ, sahkari sangthan कहते हैं और सेवा देकर के ही ये लाभ कमाते हैं, मुनाफा कमाते हैं, पैसा कमाते हैं। ठीक है, अब यहां पर जो sahkari sangthan की मुख्य प्रवृत्ति है या प्रकृति बोलेंगे तो वो मोल मेल जोल के साथ में काम करने आ, के लिए कहते हैं। और इनकी जो विशेषताएं हैं, characteristics हैं, वो आप बुक में देखोगे तो मुश्किल से छह सात होंगी, लेकिन मैं यहां पर बारह तेरह चौदह पंद्रह मैं बता दे रहा हूं और इनको आप आ, रट लीजिए। और इनके जो नोट्स अगर आ, आपके लिए लेना हो तो, तो ऑफिस से ही मिलेंगे, हमारे यहाँ फीस जाती है थोड़ी सी। और यहाँ पर sahkari sangthan की विशेषताएं कौन कौन सी हैं ये समझेंगे। सबसे पहला यहां लिख दें sahkari sangthan की विशेषताएं।
देखिए भाई, sahkari sangthan की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं और इनके बारे में हम समझाते चल रहे हैं। पहली जो होती है सहयोग की भावना होती है, सहयोग की भावना। ओके, बहुत ऐसे ट्रस्ट हैं, अ, जिनका सीधा सा उद्देश्य होता है कि जनता की सेवा करें, जनता का सहयोग करें और सहयोग करके ही हम धन कमाएं। तो पहली जो भावना होती है किसकी होती है? सहयोग की भावना होती है। और जो दूसरी भावना होती है वो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है और वो होती है मिलकर काम करने की, मिलकर काम करना। यानी इनकी जो दूसरी characteristics होती है वो एक दूसरे से मिलकर के और काम करते हैं। अच्छा, ये काम करते क्यों हैं? लाभ कमाने का उद्देश्य। देखो, इनका जो होता है, आ, कम उद्देश्य में सेवा के बाद में कुछ ना कुछ लाभ कमाना जरूर होता है। ओके, और चौथे नंबर पे जितने भी लोग इसमें काम करते हैं सभी के द्वारा विचार विमर्श किया जाता है। विचार विमर्श का मतलब है किसी भी काम को करने से पहले, आ, एक दूसरे की राय मशवरा मिलाना विचार विमर्श कहलाता है। तो ये सभी जितने लोग वर्क करते हैं, मिलजुल के वर्क करते हैं, सभी लोग आपस में, आ, विचार विमर्श जरूर करते हैं। ठीक है, इससे कार्य और अच्छा होता है और इसके साथ साथ में, आ, जो, आ, निर्णय लिए जाते हैं वो अच्छे निर्णय निकल करके आते हैं। पांचवें नंबर पे आपसी प्रतिस्पर्धा का अंत। इनमें जो आपस में जो बहस होती है वो भी खत्म हो जाती है, प्रतिस्पर्धा कंपटीशन खत्म हो जाता है। ओके, और इसमें जो सदस्यों का चुनाव होता है मतदान द्वारा होता है, मतदान द्वारा सदस्यों का चुनाव। ये इनकी कुछ विशेषताएं हैं जो आपको बुक्स में बहुत टफ लैंग्वेज में मिलेंगी और हमारे चैनल पर बहुत इजी मिलेंगी। और नोट्स अगर पढ़ लिए तो, तो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ओके, तो चैनल को अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, अगला, सभी का समान अधिकार। इसमें जितने भी होते हैं उन सभी के जो राइट्स होते हैं इक्वल होते हैं। ठीक है, सभी को समान अधिकार मिला हुआ होता है। और इसमें जो निर्णय लिए जाते हैं सभी की सहमति से, सभी की सहमति से निर्णय इसमें लिए जाते हैं। ये नहीं है कि कोई एक व्यक्ति चाहे नहीं हम ये कर देंगे तो फिर वही ले लिया जाएगा, ऐसा नहीं है, सभी की सहमति से। और जो इसमें प्रयास किए जाते हैं सामूहिक प्रयास होते हैं, सामूहिक प्रयास। सामूहिक प्रयास का मतलब है कि सब लोग मिलकर के किसी भी चीज को प्राप्त करना चाहते हैं तो उसमें सभी का होता है। ठीक है, अगला दसवें नंबर पे सेवा की भावना, इन लोगों में सबसे ज्यादा सेवा की भावना पाई जाती है। ये कहते हैं कि हम सर्व करेंगे तभी इसके बाद में, अ, कहीं ना कहीं से कुछ सेवा लेंगे, बिना सर्व किए हुए कोई सेवा नहीं लेंगे। और इसके बाद में अगला आता है, दस हो गए, ग्यारहवां। अगर आपके पास में बहुत सारी वस्तुएं होती हैं, हैं, तो उसमें क्या होता है, मध्यस्थ यानी एजेंटों की रो, रोल की समाप्ति हो जाती है, यानी मध्यस्थों की समाप्ति। सीधे ही आपको सेवा देते हैं, मध्यस्थों की समाप्ति। मध्यस्थों की समाप्ति का मतलब सीधा सा मतलब समझो कि बीच के जो दलाल होते हैं, बिचौलिए होते हैं, एजेंट होते हैं, सब खत्म। जो वो प्रोडक्शन कर रहे हैं वही आपके पास तक पहुंचा रहे हैं, ठीक है, और वही सारी चीजें आपके पास दे रहे हैं, ठीक है। अगला, नकद लेन देन। इनका जो अधिकांशतः बिजनेस होता है या सेवाएं होती हैं वो नकद होती हैं, उधार नहीं चलती हैं, नकद होता है इनका, ठीक है। संगठन का जो इनका संगठन होता है उसका होना बहुत जरूरी है, किसी न किसी संगठन से होते हैं, ठीक है। ये अपने संगठन के प्रतिनिधित्व के आधार पे ही, अ, पूरा जो है, अ, वर्क करते हैं, ठीक है। और इसके बाद में चौदहवें नंबर पे नियमों का पालन। इनके कुछ नियम होते हैं, उन नियमों का पालन सभी को करना होता है, ओके। और जो नियमों को तोड़ता है उसको दंड भी दिया जाता है। तो कुल मिलाकर के नियमों का इनको क्या करना होता है, पालन करना होता है। एक और बता दें, कौन सी बता दें, देखिए मैं तो बीसियों हेडिंग बना दूंगा। लाभ का आपस में बंटवारा, इनके द्वारा जितना भी लाभ कमाया जाता है वो आपस में बांट लिया जाता है। तो ये, अ, विशेषताएं हैं, ये, अ, प्रकृति भी है इनकी, ओके। और इस तरह से आपने देखा बहुत सरल हेडिंग्स पंद्रह आपके लिए यहाँ पर दे दी हैं। अगर लिखोगे भूलोगे भी, दो चार भूल जाओगे यार, लेकिन फिर भी तुम्हारे पास इतना रह जाएगा। अब अपनी आप बुक उठा लीजिए और यहाँ देख लीजिए, देखिए कितनी सरल हेडिंग्स यहाँ है और बुक में कितनी टफ है, ठीक है। सहयोग की भावना होती, मिलकर काम करना होता, लाभ कमाने का उद्देश्य होता, सभी के द्वारा विचार विमर्श होता है, आपसी प्रतिस्पर्धा का अंत होता है, मतदान द्वारा इनके सदस्यों को चयन किया जाता है, यानी कोई नया व्यक्ति अगर शामिल करना है तो सब लोग मिलकर के निर्णय लेते हैं, सभी को समान इसमें अधिकार मिलते हैं, सभी, अ, की सहमति से निर्णय लिए जाते हैं, सामूहिक प्रयास किया जाता है, सेवा की भावना होती है, मध्यस्थों की समाप्ति होती है, नकद लेन देन होते हैं, संगठन का होना होता है, नियमों का पालन किया जाता है, लाभ आपस में बट जाता है, ठीक है। और अगर बढ़ाओगे तो समाज हित में कार्य, देश हित में कार्य, ओके। और इनके द्वारा गुणवत्तापूर्ण उत्पादन, इस तरह से बीसियों पच्चीसों बनाते चले जाओगे। होता क्या है, commerce टफ नहीं है, बस पढ़ाने वाला दमदार होना चाहिए। तो कैसा लगा ये वीडियो जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और इसके आगे की अगर, अ, कुछ और देखना है तो देखिए मैं यूट्यूब पे ये नहीं डालूंगा, उसके लिए आपको नोट्स ही देखने होंगे या आपको अपनी बुक में देखना होगा या जहां आप पढ़ रहे हो फिर वहां से ले, अ, सल्व लीजिए। sahkari sangthan के लाभ और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।